जय हिंद किसान भाइयों, आज हम आपको बताएंगे कि कोई भी आपका नर्सरी का बीज हो जो जर्मिनेशन के बाद तुरंत दिन बाद बरसात में गलने लगते हैं और उसका जम पूरे जर्मिनेशन होते हुए भी वो पूरी तरह बीज हमारा तैयार नहीं हो पाता है और वो गल जाते हैं और गलन रोग लग जाता है तो या टिकरने लगते हैं, कहा जाता है कि गलने लगते हैं। तो इसके लिए मैंने वो एक ऐसा आपको दवा बताऊंगा ताकि आप उससे मार देंगे तो आपका गलने का जो जो है उसका रोकथाम लगभग 90 परसेंट तक हो जाएगा और आपका थोड़ा भी नर्सरी गलेगा नहीं। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें ज़रूर। और हम आपको लाइव प्रूफ के साथ दिखाएंगे, कहा हम अपने बीज में भी हम उस दवा का छिड़काव किए हैं तो हम पूरी तरह दिखाएंगे कि सच में हुआ है नहीं, आप खुद विश्वास कर कर उसके बाद आपको अच्छा लगेगा तो ही लाइक कीजिएगा और नहीं अच्छा लगेगा तो नहीं लाइक कीजिएगा। और हाँ, अच्छा लगे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा ज़रूर। जय हिंद, जय हिंद।
जैसा कि किसान भाइयों आप देख सकते हैं, मैंने अपना जो बीज फूल गोभी का बीज है यह, इसका जर्मिनेशन बहुत ही अच्छा हुआ है, लगभग 95% जर्मिनेशन कर सकते हैं, उससे ज़्यादा ही, इससे ज़्यादा कम मेरा जर्मिनेशन नहीं हुआ है। और आपको देखकर एक अंदाज़ लग रहा होगा कि मेरा जर्मिनेशन 99, 95% से ज़्यादा हुआ है, यानी कह सकते हैं कि उतना कि 100% हम कह सकते हैं। और देख सकते हैं एक सीध में है, एक लाइनिंग में डाला गया है। और हमने इस बीज का जर्मिनेशन कैसे किया है इसके मैंने वीडियो बनाकर ऑलरेडी पहले ही डाल चुका हूँ, और जो लोग नहीं देखे उसके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, ताकि आप भी ऐसा वीडियो डालकर, आप भी ऐसा बीज डालकर अपने बीज का 100% जर्मिनेशन करें। क्योंकि यह जो आता है बीज, यह हाइब्रिड का आता है और लोकल बीज को ऐसे नहीं डालते हम, लोकल बीज के बस छिड़काव कर देते हैं। लेकिन हाइब्रिड बीज को, क्योंकि यह बहुत महंगा होता है, लगभग साढ़े चार सौ से साढ़े छः सौ तक पत्ते के प्रति सात ग्राम या दस ग्राम मिलता है, तो इसके लिए हम बहुत सा लागत लगता है। और भी अगर हम छींट विधि से बीज को डाल देंगे तो इसका जर्मिनेशन नहीं होगा, जर्मिनेशन कम होगा, लगभग फिफ्टी सिक्सटी परसेंट होगा जर्मिनेशन। इसलिए मैंने यह लाइन विधि से जो हमने डाला है, इसका इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। तो डाला है, बहुत मेरा बहुत मस्त जर्मिनेशन हुआ है, इतना कि आपको मैं बता नहीं सकता। आप खुद देख सकते हैं एक वीडियो में, एकदम आपको एकदम इस, इस तरह वीडियो बनाया हूँ कि आप एक देख कर आपको खुद विश्वास, लाइव विश्वास हो जाएगा कि हाँ वीडियो जी बीज का जर्मिनेशन हुआ है। और मैंने यह इसमें जो गलने वाला था बरसात के दिन में है, जो गलने वाला था, इसका मैंने जो दवा का छिड़काव किया है, जिसके कारण मेरा यह बीज इतना ठहरा हुआ है। और लास्ट में दिखाएंगे दस दिन बाद भी हमारा जो बीज का बड़ा बड़ा हो गया है, उसको भी आपको दिखाएंगे तो ज़रूर। हाँ तो किसान भाइयों, आप देख सकते हैं कि मैं जो गलन जो हो रहा है हमारे बीज बरसात के दिनों में गल जाते हैं, उसके लिए मैं एक घोल तैयार करने जा रहा हूँ। इस घोल में हमने छिड़काव के लिए क्या-क्या डाला है, आप बहुत बारीकी से देखिएगा और लास्ट तक वीडियो देखिएगा, तब आपको पूरी परेशानी नहीं होगी। आपको हम विश्वास दिलाते हैं कि आप आपका नर्सरी थोड़ा भी नहीं गलेगा। तो किसान भाइयों, जो हम दवा का प्रयोग करने वाले हैं वो छोटी सी डिब्बी में आता है जो पंद्रह ग्राम का होता है। इसका नाम है एमी स्टार नाम है। और ये आप हाथ में जो लिए हैं इसको डब्बी को देख सकते हैं। और इसका यह सिजेंटा कंपनी का है, जो बहुत अच्छा ही कंपनी है, भरोसेमंद कंपनी है। एमी स्टार है। इसका कॉम्बिनेशन का नाम है एजोक्सी एक्स्ट्रोबिन नाम है, जो तेईस परसेंट एस सी है और एमी स्टार का है, हाई साइड फंगिसाइड है। और इसको हम अपने आवश्यकता के अनुसार एक से डेढ़ ग्राम पर लीटर डालते हैं और जितनी हमें छिड़काव करनी होती है उसके अनुसार हम डालते हैं। पर लीटर के अनुसार अब जितना आप पाँच लीटर लेंगे पानी तो उसमें लगभग सात से साढ़े सात ग्राम डालेंगे। तो किसान भाइयों, आप देख सकते हैं और हम घोल को तैयार कर रहे हैं और इसी तरह घोल को तैयार कर रहे हैं बहुत अच्छे से इसको। यह दूध जैसा एकदम एक सफ़ेद उजला लिक्विड होता है और इतना बहुत हाई साइड फंगिसाइड है। यह कहा जाए तो केवल लगभग इसमें जो भी हरा सफ़ेद फफूंदी लगते हैं कोई भी फसल के लिए उसके भी होता है, जो नहीं रोकथाम होता है तो अंतिम रूप से इसका ही प्रयोग किया जाता है अमी स्टार का। अमी स्टार को तो जो बीज बरसात में गलने लगते हैं, नर्सरी गलने लगते हैं, उसके लिए हम अमी स्टार का प्रयोग करते हैं। और आप देख सकते हैं पूरी अच्छी तरह इसकी धुलाई हो रही है और इसमें से थोड़ा भी जो बहुत कम आता है मात्रा में, इसलिए इसकी अच्छी तरह धुलाई की जा रही है ताकि कोई भी इसकी मात्रा पूरी तरह अंदर जाए, पानी में जाए। और इसको फिर अगला आप देख सकते हैं, यह यह आईपीएल कंपनी का इंसेक्टिसाइड है और इसका नाम है आईपीएल शोल्डर नाम है और इसका कॉम्बिनेशन नाम है इमामिटीन बेंजोएट पाँच परसेंट एस जी, जो इंसेक्टिसाइड है। और इसका आप अगर आप में बीज में इंसेक्टिसाइड लगा हो तो आप डाल सकते हैं, अगर नहीं है तो नहीं डाल सकते हैं, आपकी मर्जी के अनुसार है। लेकिन वो जो अमी स्टार है उसको ज़रूर डालिएगा, वही मेन आपको गलन से सबसे ज़्यादा वही बचाएगा। तो हमारे यहाँ उसमें पिल्लू थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं दिख रहे थे, थोड़े थोड़े भूंडरी टाइप को जो होते हैं, जो रिंगने वाले होते हैं, वो बाहर से किसी में उसमें आ जाता है और छोटे छोटे पौधे को लगते हैं, उसको खाने लगते हैं और चढ़ जाते हैं, तो उसका काम काम उस तरह भी काम इसका तमाम हो जाता है। तो इसके लिए हम यह इंसेक्टिसाइड का प्रयोग कर रहे हैं। आप कोई भी अच्छी इंसेक्टिसाइड का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन वो जो हम आपको बताए हैं एमी स्टार जो गलना का दवा है, हाई फंगिसाइड फंगिसाइड है, उसका ज़रूर उपयोग कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इसको घोल को अच्छी तरह तैयार किया जा रहा है।
इसके बाद इसकी अच्छी तरह मिलावट किया जाएगा। हाँ तो किसान भाइयों, अब हम आ गए हैं नर्सरी में और आप देख सकते हैं कि ये मेरे बीज का लगभग चार से पाँच दिन हो गए हैं और छोटे बड़े बड़े हो गए और इसी अवस्था में गलन की शुरुआत होती है और गल जाते हैं इसी अवस्था में हम हमारे बीज। तो हम देख सकते हैं कितने अच्छे जर्मिनेशन है और थोड़ा भी बीज नहीं गला है, आपको पूरी तरह दिख रहा है। और नीचे का इसमें डाले हुए अच्छा अपन इसमें जैविक खाद डाले हुए हैं। थोड़ा सा इसमें हम बीज डालने के समय इसमें डीएपी भी डाले थे, तो इसलिए अब हरा हरा पूरा नीचे का भूमि दिख रहा है। और आप देख सकते हैं बहुत अच्छा बीज हमारा जर्मिनेशन हुआ है। और इसी तरह लास्ट तक आपको दिखाएंगे कि इसी तरह हमारा बीज पूरी तरह टिका हुआ है। और लगभग थोड़ा सा गल, गला था, लगभग ही दो चार परसेंट गला होगा या किसी तरह गला गल गया होगा, लेकिन आपको विश्वास दिलाते हैं। और आपको आप खुद देखिएगा, आप खुद, हमें नहीं कहना पड़ेगा, आप खुद देखिए और आप देखिएगा कि बीज हमारा पूरी तरह स्वच्छ है। और इस तरह चार पाँच दिन के बाद भी आप देख सकते हैं कि बीज मेरी, मेरी पूरी तरह नर्सरी स्वस्थ है और कितनी अच्छी तरह से इसमें पूरी तरह बीज दिख रहे हैं। और ये आप बीज देख रहे हैं, यह गो फूल गोभी का बीज है। और इस इसका जो बीज कितने लोग नहीं देखेंगे तो उसके लिए बता दें कि यह बीज यह बीज जो जर्मिनेशन इसका होता है तो यह पूरी तरह सरसों की तरह दिखता है और इसका बीज भी सरसों की छोटे छोटे सरसों के दाने की तरह होता है। तो यह सरसों की प्रजाति का है। और इसी तरह यह इसके बाद यह बहुत बड़ा हो जाएगा धीरे धीरे।
तक वीडियो आपने देख लिया है तो थोड़ा और इंतज़ार कर लीजिए, आपको हम इसके 10 दिन के बाद का वीडियो हम दिखाएंगे और आपको बहुत देखकर बहुत हमें ज़्यादातर अनुभव हो रहा है, आभास हो रहा है कि आपको देखकर बहुत अच्छा लगा है, क्योंकि अब आपको देख सकते हैं खुद अपने आंखें। और इसके 10 दिन बाद आप देख सकते हैं मेरे बीज का जर्मिनेशन, जर्मिनेशन ये पौधे देखिए कितनी अच्छी तरह पूरी तरह स्वच्छ है, पूरी तरह एक तरह से एक तरीका से है, एक साइज का है और थोड़ा भी लगभग बीज नहीं के बराबर गला हुआ है। और अब देख सकते हैं 100% जर्मिनेशन भी हुआ है। और इसका हम मैंने जर्मिनेशन किस तरह किया है, आपको कोई भी फिर नए भी लोग आए हैं तो उनके लिए बता दूं कि मैंने ये इसका जर्मिनेशन का हमने कैसे बीज नर्सरी को डाले, इसके लिए मैंने पहले ही से ही आ, वीडियो डाल दिया है चैनल पर, तो आप ज़रूर देखिए, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद।